Hi everyone, welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे atomicmodels की जो कि बोहर मॉडल से पहले सजेस्ट किए गए थे। सबसे पहले हम बात करते हैं J.J. Thomson model के बारे में, जो कि 1904 में J.J. Thomson ने खुद प्रपोज किया था कि एटम एक्चुअल में कैसा दिखाई देता होगा। इनके मॉडल को हम प्लम puddingmodel या watermelonmodel या फिर रेजिन puddingmodel के नाम से भी जानते हैं। इन्होंने अपने मॉडल में ये बताया था कि अगर हमारे पास एक वाटरमेलन है तो उसका जो रेड पार्ट है, जो खाने वाला हिस्सा है, तो अगर हम उसे पॉजिटिवली चार्ज मानते हैं तो उसके अंदर जितने भी बीज होंगे वो सारे नेगेटिवली चार्ज होंगे। तो इस तरीके से उन्होंने कहा कि इस तरीके से एक एटम जो है पूरी तरीके से न्यूट्रल है। लेकिन जब बाद में कई सारे अलग साइंटिस्ट ने इस बात को रिजेक्ट किया कि जो नेगेटिव पोर्शन है वो पॉजिटिव से बहुत ज़्यादा कम है, तो एटम इस तरीके से न्यूट्रल नहीं हो सकता, इस वजह से इस मॉडल को रिजेक्ट कर दिया गया था। इसके अलावा इसमें कुछ और खामियां भी थी। इस मॉडल को इसलिए रिजेक्ट किया गया क्योंकि ये पूरी तरीके से इमेजिनरी था, इमेजिनेशन बेस्ड था। इसके अंदर कितनी सच्चाई है ये बात वो प्रूफ नहीं कर पाए। और 1911 में जो रदरफोर्ड ने अपनी तरफ से मॉडल दिया था, उस scattering experimemt के जो रिजल्ट्स थे वो इस मॉडल से कैसे प्रूफ होंगे ये भी उनके लिए बहुत बड़ी मुश्किल आई थी। इस वजह से इस मॉडल को रिजेक्ट किया गया। अब इसके बाद 1911 में अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने अपने नाम से एक मॉडल दिया था। उस मॉडल में उन्होंने एक पूरा सेटअप बनाया था और इसे हम एक scattering experimemt के नाम से जानते हैं। अब वो सेटअप क्या था? इस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने 100 नैनोमीटर तक की एक बहुत ही पतली goldfoil ली थी। इस goldfoil के ऊपर उन्होंने अल्फ़ा पार्टिकल्स को बम्बार्ड किया था और इन अल्फ़ा पार्टिकल्स यानी फास्ट मूविंग अल्फ़ा पार्टिकल्स का सोर्स था रेडियम, जिसको कि एक लेड के ब्लॉक में रखा गया था। और इन अल्फ़ा पार्टिकल्स की फाइन बीम के लिए वहाँ पर स्लिट्स लगाई गई थी। अब उस goldfoil को हिट करने के बाद अल्फ़ा पार्टिकल की प्रेजेंस को डिटेक्ट करने के लिए एक सर्कुलर जिंक सल्फाइड की स्क्रीन लगाई गई थी। जैसे ही अल्फ़ा पार्टिकल उस स्क्रीन को हिट करते हैं तभी वहाँ पर एक लाइट फ्लैश होती है। अब जब फाइनली ये एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया गया तो तीन तरीके की ऑब्जर्वेशंस वहाँ पर नोटिस की गई। अब मैं हर एक ऑब्जर्वेशन से क्या कंक्लूज़न निकला ये आपको बताती हूँ। सबसे पहली ऑब्जर्वेशन ये थी कि 99.9% अल्फ़ा पार्टिकल्स बिल्कुल स्ट्रेटली पास हो जाते थे और वो किसी भी एंगल पर डिफ्लेक्ट नहीं करते थे। इस बात से ये कंक्लूज़न निकाला गया कि ज़्यादातर जो एटम का हिस्सा है वो एम्प्टी है, खाली है, यानी वहाँ पर कुछ भी नहीं है। सेकेंड ऑब्जर्वेशन ये की गई कि कुछ अल्फ़ा पार्टिकल्स डिफ्लेक्ट होते हैं छोटे-छोटे एंगल्स पर। अब इससे कंक्लूज़न ये निकलता है कि जो अल्फ़ा पार्टिकल्स हैं वो पॉजिटिवली चार्ज हैं, तो वो अंदर भी एटम के अंदर किसी ऐसी पॉजिटिव बॉडी से टकराते हैं जिसकी वजह से वो थोड़ा सा अपने रास्ते से डिफ्लेक्ट हो जाते हैं। और तीसरी ऑब्जर्वेशन ये की गई कि बहुत ही कम अल्फ़ा पार्टिकल्स, यानी कि बीस हज़ार में से भी सिर्फ एक ऐसा अल्फ़ा पार्टिकल होता था जो कि बिल्कुल जिस रास्ते से जाता था उसी रास्ते से बिल्कुल सेम वापस डिफ्लेक्ट बैक होता था। अब इससे ये कंक्लूज़न निकाला गया कि जो अल्फ़ा पार्टिकल्स हैं वो अपने आप में ही बहुत हैवी पार्टिकल्स हैं, तो वो अगर वापस डिफ्लेक्ट बैक होते हैं तो इसका मतलब ये है कि वो किसी ऐसी हैवी बॉडी से टकराए हैं जिसकी वजह से वो वापस लौट कर आते हैं।
अब इन डिफ्लेक्ट बैक करने वाले अल्फ़ा पार्टिकल्स का नंबर बहुत ही ज़्यादा कम है, जिससे ये पता चलता है कि एटम के अंदर एक ऐसी हैवी बॉडी है जो कि बहुत ही कम वॉल्यूम्स ऑक्यूपाई करती है। और इस छोटी सी हैवीली पॉजिटिवली चार्ज बॉडी को कहते हैं हम न्यूक्लियस। तो रदरफोर्ड मॉडल से पता चलता है कि न्यूक्लियस जो है साइज़ में बहुत छोटा होता है और इसके अंदर पॉजिटिव चार्ज होता है और सारा मास जो है एटम का वो न्यूक्लियस के अंदर कंसंट्रेटेड होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स का मास ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल होता है। और इससे ये भी पता चला कि कुछ ना कुछ एरिया जो है न्यूक्लियस के आसपास थोड़ा बहुत खाली होता है और उसके अलावा उसके अंदर शेल्स हैं जहाँ पर इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं। पर इस मॉडल की भी लिमिटेशंस रही। सबसे पहली चीज़, ये मॉडल ये डिफाइन नहीं कर पाया कि जो इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व करते हैं वो अपने ऑर्बिट में कैसे रहते हैं। और दूसरी चीज़ ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए कि कोई भी चार्ज पार्टिकल अगर एक्सेलरेशन में है तो वो कोई ना कोई एनर्जी रिलीज़ करता है, गिव आउट करता है, तो घूमते वक्त इलेक्ट्रॉन्स अपनी एनर्जी लूज़ करके न्यूक्लियस में क्यों नहीं गिर जाते, ये चीज़ वो एक्सप्लेन नहीं कर पाए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लेलिस्ट सेक्शन ज़रूर चेक करिएगा। Please like, share and subscribe. Thanks for watching. Bye bye.